आओ नमसकार दोस्तों आपका सागत हैं मेरे चैनल प्रियंका's word of neurology में और मैं हूँ आपके दोस्त प्रियंका आज की वीडियो फिर एक नए रेमेडी के साथ इस वीडियो में मैं आपके लिए एक रेमेडी लेके आई हूँ और यह रेमेडी उन लोगों के लिए है जिनकी खुद की शॉप है चाहे वो शॉप किसी भी चीज की हो में जनरल स्टोर हो या कपड़े का व्यवसाय हो आपका वारी लाइफ अब धिये जिरे वापस अपने जगह पे आ रही है जो कि अपसे दो साल पहले हुआ करते थी फोड़ा टाइम लगेगा सब सफर किये हैं सब ही सब नहीं इस समय को सब पर ही पैक्ट आया है तो ऐसा नहीं है कि किसी एक ने सफर किया है लेकिन अगर हम किसी च प्योग करके उन चीजों को बढ़ा सकते हैं तो उन चीजों को जरूर करना चाहिए ऐसा करने से बहुत पॉसिटिव एपक्ट आता है और इस्पेशली यह उन ही लोगों के लिए है जिनकी खुद की कोई दुकान हो मिस किसी भी तरह के शॉप हो और पहले लोग कहते हैं थ ज्यादा फोकस घर से ज्यादा फोकस आपके शॉप पर होना चाहिए क्योंकि आपकी बरकत वहीं से होनी है वहीं से आपका खर्चाना है और अगर शॉप अच्छी चलेगी तो आप तभी घर भी ध्यान दे पाएंगे तो यह सब चीजें फॉलो करने यह उन लोगों के लि जो भी प्लेस उन्होंने डिसाइड किया है जहां भी है और जानते होंगे आपको करना क्या है उस दुकान का पूरग और उत्तर के बीच का कॉर्नल जो कि इशान कोर गहा जाता है याद रखेगा पूरग और उत्तर के बीच का कोना जो कि इशान कोर गहा जाता है वहां पे आपको एक लाल चुंड़ी लेनी है उसमें नारियल, सुपारी, हल्दी, अक्षत और एक रुपए का सिक्का आपको उसमें बाहना है और बाहन के आपको उसको इशानपूर में रख देना है ठीक है और वो इशानपूर हमेशा साफ सुत्रा होना चाहिए मिन्स ये पूजा की ही जगह है और डेली आपको दुकान जब आप खोलते हैं जब दुकान में प्रवेश करते हैं साफ सफाई करके आपको पूजा करनी है उस लाल चुंड़े के जिसमें आपने ये पान के रखा है और यकीन मानिया ऐसा करने से आपको बहुत ही अच्छा प्रवाव देखने को मिलेगा बहुत ही अच्छा इपेट मिन्स आप जैसा सूचते हैं कि आपकी दुकान ऐसे चले आपको उसमें एक पॉजिटिव रास्ता दिखेगा तो आप ऐसा करके देखिए और इशानपूर इसके बारे में भी मैं आपको बता जेती हूं इसको देवताओं का स्थान माना जाता है मिस इस पुने को देवता को स्थान माना जाता है जब भी देवता धर्ती पे आते हैं तो वो धर्ती का जो इशानपूर है वही वास करते हैं और इसे महादेव का भी अस्थान कहा जा आप पूजा करते हैं आपको डेली ही करनी है उस चुड़ी की जो कि आपने बान के रखके होई है आप ये रेमेडी फॉलो कीजिए यकीन मानिए बहुत असर और बहुत ही सक्रात्मक प्रोहावदेट को मिलेगा और आप मुझे कमेंट करके भी जरूर बताईएगा और अगर आप चाहते हैं कि मैं किसी भी टॉपिक पर रेमेडी बनाओ जिसकी आपको जरूरत है तो प्लीज आप मुझे कमेंट करके बताईए मैं पूरी कोशेश करूंगी कि वो रेमेडी आप तक बहुत जाओ और लास्टने अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें शेयर कर करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद